কি করলেন?
आज का क्वेश्चन आपका है कि ए वेक्टर दे रखा है, ठीक है?
সকালবেলায় দরকফন পরিয়ে পর দিয়ে উনি চলে গেলেন উড়িষ্যায়।
ठीक है तो ए वेक्टर दे रखा है minus two i cap plus j cap minus three k cap, ठीक है?
উড়িষ্যায় গেলেন চন্দ্রাবলীকে বললেন, চন্দ্রাবলী এই গৌরাঙ্গকে
और बी वेक्टर दे रखा है आपको B vector is equal to five i cap plus three j cap minus three k cap, ठीक है?
চন্দ্রাবলী বললেন যে আমাদের দেবদাসী আমাকে কতগুলি দেখানো
और एक इक्वेशन और दे रखी है three a cap plus two j cap two b two b vector plus a vector plus two b vector minus c vector is equal to zero और आपको निकालना है सी की वैल्यू।
Gauranga Mahaprabhu বললেন যে Gauranga Mahaprabhu নারী বেশে মুখ দর্শন করে।
तो वैल्यू पुट करते चले जाओ, ठीक है?
তাই কলি
ए दे रखा है, थ्री से मल्टीप्लाई करोगे क्या होता है, ये हो जाएगा माइनस टू थ्री या six, six minus six i cap plus three j cap minus three three या नाइन के कैप, ठीक है?
বললেন রাধারানী নারী বেশে মুখ দর্শন করে। তাই চন্দ্রকে বন্দি করো।
इसके बाद आप प्लस करो, फिर टू फाइव जा ten, ten i cap plus two three जा सिक्स, सिक्स जे कैप और माइनस फिर से six k cap minus c cap is equal to zero.
তাই কলি Gauranga মহাপ্রভু বললেন আমাকে বন্দি করো, জীবনে কোনোদিন মুক্তি দিতে পারবে না। তাই হলে তাই কলি
तो सी कैप की वैल्यू क्या हो गई आपकी, सी कैप आपका हो गया, ये टेन में से सिक्स गए तो कितना बचा, फोर आई कैप, ठीक है?
জগন্নাথের মন্দিরে গিয়ে জগন্নাথের বয়সে জগন্নাথের মন্দিরে উধাও হয়ে গেল।
तो फोर आई कैप ये आ गया। इसके बाद आपका क्या हुआ, ये थ्री जे कैप है, ठीक है, और ये रहा, तो दोनों को ऐड करोगे तो कितना आ जाएगा, प्लस नाइन जे कैप, ठीक है। कुछ समझ नहीं आ रहा होगा तो बता देना, बहुत जल्दी जल्दी मैं कर रहा हूँ, बहुत ईजी क्वेश्चन है, ठीक है। वेक्टर का बहुत ईजी क्वेश्चन है, वेक्टर पे बहुत सारे क्वेश्चन कराए हैं, ठीक है। तो बहुत सारे क्वेश्चन हमने कराए हैं, तो अगर अभी तक नहीं देखे तो देखिए, मैं आपको सारे के सारे क्वेश्चन और एक्स्ट्रा होंगे। फिर मोशन ऑन स्ट्रेट लाइन पे तो बहुत सारे क्वेश्चन है, काइनामेटिक्स के नाम से भी बहुत सारे क्वेश्चन हो रखे हैं, काइनामेटिक्स के पार्ट ही होता है मोशन इन स्ट्रेट लाइन, तो दोनों टॉपिक्स के नेम से मैंने कर रखे हैं बहुत सारे क्वेश्चन। तो क्वेश्चन में मैंने क्वेश्चन ही नहीं लिखा, ठीक है, एक्सप्लेनेशन करता हूँ, आंसर का एक्सप्लेनेशन से ही आपको क्वेश्चन समझ आ जाता है। जैसे आपको ए वेक्टर दे रखा है, यहाँ पर बी वेक्टर दे रखा है, एक इक्वेशन दे रखी है और आपको निकालना है सी, वैल्यू दे रखी है, वैल्यू पुट करो, सी निकाल दो, डायरेक्टली आंसर निकल जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया three plus six nine j cap. अब यहाँ पर बचा ये सी इधर चले जाएगा तो पॉजिटिव में हो गया, ये माइनस नाइन के कैप और ये माइनस, तो माइनस माइनस ये क्या बोलते हैं, यहाँ पर सिक्स था ना, टू थ्री या सिक्स, ओ एक और गलती करी है, देखो मल्टीप्लीकेशन में देखो मैंने क्या गलती करी है, टू Into four, two to the four होता है, यहाँ पर फोर लिखना था, मैंने क्या कर दिया, सिक्स कर दिया, तो यहाँ पर फोर करो, ठीक है, और कोई गलती तो करी नहीं है, सारी कैलकुलेशन मिस्टेक है। और बाई चांस मैं कभी कोई कैलकुलेशन में मिस्टेक कर दूं तो देखिए, क्योंकि टीच कैलकुलेशन मिस्टेक होगी, कंसेप्ट में नहीं होगी, ठीक है। तो कैलकुलेशन में कभी मैंने कोई गलती करी हो तो बताइए, ठीक है। तो यहाँ पर आ गया माइनस फोर के कैप, तो माइनस माइनस प्लस हो गया, तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस थर्टीन के कैप, और यही सी की वैल्यू है, सी वेक्टर की वैल्यू है। एक अच्छे पे एक और में लिखना चाहो तो ऐसे लिख सकते हो, C cap is equal to four I cap, C vector is equal to four I cap plus nine J cap minus thirteen K cap. अब मैं एक चीज और बता देता हूं, मैंने what is vector पे एक क्वेश्चन वीडियो बनाई थी, वो थी बायोलॉजी पर, ठीक है, बायोलॉजी में वेक्टर क्या होता है, और ये जो मैं Vectors के क्वेश्चन करा रहा हूं ये है Physics पर। तो Physics में वेक्टर क्या होता है, Physics में वेक्टर एक ऐसी क्वांटिटी होती है, ठीक है, जो एक ऐसी क्वांटिटी होती है जो मैग्नीट्यूड भी बताती है और डायरेक्शन भी बताता है, ठीक है। जैसे फोर्स, फोर्स मैग्नीट्यूड भी बताता है और डायरेक्शन भी बताता है कि ऊपर की तरफ लगा है, किसके तर, किस तरफ लगा है, किस डायरेक्शन में लगा है, ठीक है। तो कोई डाउट हो तो कमेंट करके पूछिए, सारे डाउट क्लियर होंगे, ओके। और अगर आप पढ़ाई नहीं करते, मतलब आपको पढ़ाई मतलब Physics केमिस्ट्री बायो मैथ्स नहीं पढ़ते तो कोई बात नहीं, यहाँ पर आपके पास ब्रेन गेम्स भी है, आप ब्रेन गेम्स भी देख सकते हो एक्टिव करने के लिए। इंटरटेनमेंट, यहाँ पर इंटरटेनमेंट शायद कम मिलेगा, एक ही इंटरटेनमेंट मिल सकता है, बास्केटबॉल का एक मैंने गेम डाल रखा था, और कोई इंटरटेनमेंट शायद ना मिले। तो पढ़ाई में भी एक तरह से कोशिश करेंगे कि इंटरटेनमेंट कैसे निकाले, ठीक है। तो अब कोई डाउट हो तो पूछ लेना, सारे डाउट क्लियर कराएंगे, बहुत बार कह चुका हूँ डाउट क्लियर करा देंगे। सो, अब क्लास खत्म हुई, कोई डाउट है फिर से बता रहे हैं कि कोई डाउट हो तो क्लियर करा ही देंगे। So bye bye and have a nice day.